कोरोना के मामले देश में लगातार बढ़ते जा रहे हैं इसके साथ ही कई अन्य कर्मचारी भी कोरोना से पीड़ित बढ़ता हैं तो लगातार देश में कोरूना का संकर्मन काफी तेजी से बढ़ रहा है जिसके चलते सुप्रीम कोट की तीन बेंच आज नहीं बहती ये बड़ा और एहम फैसला कोरोना के चलते ही लिया गया है लेकिन ओनलाइन जितनी भी प्रक्रिया है सुनवाई की वो फिलाल जारी है लेकिन संक्रमन जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा है सुप्रीम कोट में भी अगर हम जजिस की बात करें तो दस जज कोरोना से संक्रमन बताय जा रहे हैं इसलिए साफधानी रखें और अपना ध्यान रखें